अब वक्त हो तुका है टॉप 20 खबरों का नमस्कार मेरा नाम है ग्यानेंद्र और आप देख रहे हैं स्वराज मीडिया नेटवर्ग दिल्ली में विकेंड कर्फ्यू हो सकता है खत कुछ दिनों में ही इसका एलान हो सकता है बता दे कि इस संदर्म में CMK जिर्वाल ने माननीय उपराज जिपाल के सामने एक प्रस्ताव भेजा था जिसमें उन्होंने जो विकेंड कर्फ्यू दिल्ली में लागू है और जो और इवन तर्ज पे दुकाने खुली होती थी उसको खत्म करने के लिए उन्होंने एक प्रस्ताव भेजा था जिसे माननीय उपराज जिपाल ने अस्विक्रित कर दी थी देश में कोरोना के लगातार मामले घट रहे हैं बीते 24 घंटों में देश में कोरोना के लगभग 30,5,000 मामले सामने आएं वही मौतों की बात करें तो 435 मौते भी दर्ज की गई है वही राजियों की बात करें तो करनाटक में सरवाधिक मामले सामने आ रहे हैं करनाटक में लगभग 54 मामले सामने आये हैं और इस समय देश में लगभग कुल एक्टिव केसिस की बात करें तो लगभग 22 लाग केसिस ह उत्तर भारत में जारी रहेगा कोहरे और ठंड का प्रकूप दिल्ली में बारिश ने तोड़ा 122 साल का रिकॉर्ड बता दे की मौसम विभाग द्वारा पहले से ही दिल्ली में यलो अलर्ट जारी है इसका कारण पच्छमी भी छोब बताया जा रहा है उत्रा खंड में कोवीड कर्फ्यू को बढ़ाया गया है वही बात करें तो आंगनवारी केंदर और स्कूल अभी बंद रहेंगे बच्चों की ऑनलाइन क्लासे जारी भी रहेंगी वही राजनितिक दलो के लिए भी गाइडलाइन जारी की गई है सुप्रिम कोट में आज 6,000 NGO के FCRA लाइसेंस रद करने से जुड़ी याचिका पर हो सकती है सुनवाई रिलाइन्स, TCS और इन्फोसिस सही देश की टॉप 10 कंपनियों पर भारी रहा पिछला सपता बताया यह जा रहा है कि इन कंपनियों का बजार मुहल्यांकन संयुक्त रूप से ढाई लाग करोर से ज़्यादा घट गया है अनुश्कर सर्मा की बेटी वामिका की तस्वीरे इंटरनेट पर हुई ली फैंस ने पहली जलक देख कर बताया मीनी विराट ग्रियमंत्री अमित्शा बोले नेता जी को वही मानिता जी जा रही है जिसके लिए वो हकदार है राष्टपती ने भी कही है ये बात पता दे कि अब ग्रियमंत्री अमित्शा ने नेता जी सुभाष चंद्रबोश की 125 वी जैनती पर उन्हें श्रधांजली दिये और उनके अभिन्य योगदान के लिए उनकी सराहना भी की है ओपो रिनो सेवन स्रीज भारत में जल्द हो सकता है लॉंच बताया ये अभी जा रहा है कि ये चार से पांच फरवरी के बीच लॉंच किया जा सकता है कैप्टर अबडिंदर सिंग का बड़ा बयान उन्होंने कहा कि सिद्धू को पंजाब में मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान से हुई थी लॉंबिंग लिविन में रह रही गल्फरेंड की हत्या कर वाइफरेंड ठाने पहुचा और उसने यह भी बताया कि उसकी गल्फरेंड शराब पीकर आए दिन उससे जगड़ा करती थी परदहान मंत्री नरेंडर मोदी आज रास्ट्रिये बाल पुरशकार विजेताओं से समबाद करेंगे इस दोरान जो भी विजेता हैं उन्हें डिजिटल प्रमान पत्र भी दिया जाएगा दिल्ली में आज 50-35 शमता के साथ खोले जाएंगे नीजी दफ्तर वही कोविड नियमों का पालन करना आनिवारे रहेगा वेब स्रीज मिर्जयापूर से फेमस हुए बबलू भीया ने बोला अगर उन्हें कैरियर में मौका मिलेगा तो वो महात्मा गाधी का किरदार निभाना चाहेंगे विराट कॉली ने इंटरनेशनल क्रिकेट में एक साई क्यानवी बार पचास प्लस पारी खेली है इसी के साथ उन्होंने महिला जैवर्धने की जो रिकॉर्ड थी उसको उन्होंने तोड़ दिया है पूर्व भार्तिय कोच रवी शास्त्री ने कहा विस्वकप जीतने के अधार पर कप्तान और कोच का आकलन करना बन्द करें फिल्म फाइटर में रितिक रौशन के साथ नज़र आएंगी दीपिका पाधुकूर्ण दिपिका पादुकोन ने कहा कि वो फिल्म फाइटर में रितिक रॉसन के साथ काम करने के लिए काफी उत्साही थी बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार ने कहा कि वो यूपी विधान सवा में होने वाले चुनाओं में बीजेपी के अगेस्ट में प्रचार करेंगे भाजपा की आज जिल्ली में एहम बैठक इस बैठक में अंतिम चरण के चुनाओं के लिए उमिद्वारों के नामों पर होगी चर्चा बदादे कि इससे पहले भाजपा ने 85 उमिद्वारों की अपनी तीसरी सूची जारी की थी उद्धौ ठाकरे का बड़ा बयान उनों ने कहा कि गठबंदन में उनोंने भाजपा के साथ 25 साल बरबाद किये हैं उनोंने यह भी बताया है कि भाजपा ने अपनी राजनिती को लेकर के हिंद्धित्वों का इस्तमाल किया है इस वीडियो के संदर्म में हमारे वीवर्स के क्या राए हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को जड़ा सादा लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भोले साथ ही हमारे इंस्टा और फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें अब अपने दर्शकों से लेते हैं आलविदा और कल मिलेंगे इसी वक्त टॉप 20 खबरों के साथ